Assalamu alaikum dear audience, I am Qaiser Sajjad and today I'll discuss with you Thomas Hardy, a famous British novelist and his works. Thomas Hardy एक english novelist और poet हैं जो 1840 में बॉकहैम्पटन इंग्लैंड में पैदा हुए। इनकी शोहरत एक novelist के तौर पे है। हार्डी के ज़्यादातर वर्क्स की सेटिंग एक सेमी fictional रीजन Wessex है, जो कि साउथ वेस्टर्न इंग्लैंड की काउंटीज़ का एरिया है। हार्डी ने अठारह से अठासठ के दौरान एक class conscious novel The Poor Man and the Lady लिखा, लेकिन ये पब्लिश ना हो सका। फिर इसने विकी कोलंस के कंटेम्प्रेरी सेंसेशन फिक्शन से मुतासर होकर डेस्परेट रेमेडीज़ लिखी। इसका अगला novel Under the Greenwood Tree में मैरिज प्लाट्स पर मुश्तमिल है और ये एक सोशल चेंज की स्टोरी है। इस नावल में हार्डी की पैदाइश से पहले हार्डी के वालिद के साथ पेश आए वाक़यात की रिफ्लेक्शन नज़र आती है। 1870 में हार्डी की मुलाकात ईमा से हुई, जो चार साल बाद इसकी बीवी बन गई। ईमा ने हार्डी की लिटरेरी इंडीवर में हार्डी को इनकरेज और असिस्ट किया और इसका जो हार्डी का जो अगला नावल था a pair of blue eyes, इसमें इसने एक नौजवान ख़ातून जो कि एमा से रिजेंबल करती है और दो मर्दों की मेलोड्रामेटिक स्टोरी है। ये नावल किस्तवार टिंसले मैगज़ीन में शाया हुआ। इसके बाद हार्डी एक प्रेस्टिजियस कॉर्नहिल मैगज़ीन से वाबस्ता हो गए। अगले novel Far from the Madding Crowd में हार्डी ने पहली मर्तबा Wessex को इंट्रोड्यूस करवाया। इस नावल ने हार्डी को एक फेमस राइटर बना दिया। 1874 में ख़ानदान वालों की मुखालफत के बावजूद हार्डी और एमा ने शादी कर ली। शादी के बाद पहले novel The Hand of Ethelberta में, जो कि ब्रिटिश क्लास सिस्टम पे एक आर्टिफिशियल सोशल कॉमेडी थी, ज़्यादा कामयाब ना हुआ। लेकिन इसके बाद 1878 में छपने वाला novel The Return of the Native बहुत पॉपुलर हुआ। रिटर्न ऑफ द नेटिव एक रिटर्निंग नेटिव क्लिम यूब्राइट और एडगन हीथ से नफ़रत करने वाली यूस्टेशिया वाई की नाकाम शादी की कहानी है। हार्डी का अगला मशहूर novel The Mayor of Casterbridge था, जिसमें एक ये बेसिकली एक वर्कमैन मिकाइल हैंचर्ड की कहानी है जो तरक्की करके शहर का मेयर बन जाता है और बाद में एक तेज़ तरार शख्स डोनाल्ड, जिसकी हैंचर्ड सरपरस्ती भी करता था, वो हैंचर्ड को हर चीज़ से महरूम कर देता है। इसके बाद द वुड लैंडर्स भी सोशियो इकोनॉमिक इश्यूज़ को डील करता है। हार्डी के novelist कैरियर में टेस ऑफ द डर्बीविल्स और जूड द ऑब्सक्योर आखिरी फेज से ताल्लुक़ रखते हैं। इन्हें हार्डी के बेहतरीन नावल करार दिया जाता है। टेक्निकली ये नावल 19वीं सदी में लिखे गए, लेकिन इनकी नेचर और सब्जेक्ट मैटर की ट्रीटमेंट की वजह से इन्हें 20वीं सदी के नावल करार दिया जाता है। टेस के कैरेक्टर के ज़रिए हार्डी सोसाइटी के सेक्सुअल कन्वेंशंस को क्वेश्चन करता है, जबकि जूड द ऑब्सक्योर में उस एज के क्लास रिडन एजुकेशन सिस्टम को चैलेंज किया गया है। हार्डी के इन novels पर pessimistic होने का इल्ज़ाम लगाया गया और बहुत ज़्यादा तनकीद की गई, जिसकी वजह से हार्डी ने जूड द ऑब्सक्योर के बाद कोई नावल नहीं लिखा। हार्डी को 19वीं सदी का novelist और 20वीं सदी का poet कहा जाता है। हार्डी ने हमेशा अपनी शायरी को अपने फिक्शन पर तरजीह दी। हार्डी की पोएम कलेक्शंस में Wessex poems, Laughing Stock, Satires of Circumstances, Moments of Vision, Late Lyrics and Earlier, Human Shows, Winter Words शामिल हैं। द डायनेस्ट जो कि एक पोइटिक ड्रामा है और ये ब्लैंक वर्स में लिखा गया है, इसके तीन वॉल्यूम 1903, 1905 और 1908 में शाया हुए। इसका सब title an epic drama of the war with Napoleon है। हार्डी को 1910 में हुकूमत बरतानिया की तरफ से ऑर्डर ऑफ मेरिट से नवाजा गया। 11 जनवरी 1928 को हार्डी की वफ़ात पर इसे वेस्टमिंस्टर एबे में शान शौकत से दफनाया गया। Keep watching our videos. That's all for today. In case of any problem or suggestion, please comment below. Take care. Allah Hafiz.